नमस्कार में हूं जिलिव आप देख रहे गे न्यूस 22 इंडिया तो चलिए रूप करते हैं आज की प्रमुख खबर की ओर समध में प्रिश्वार्था कायोधित किया जा रहा है आज हमने प्रिश्वार्था इसलिए पलाया है कि सेंद मामलों के इभाग डियमे ने एक लेडर जारी किया है जिसमें यह प्रस्ताव उन्होंने जारी किया है कि सेनिकों की पेंशन को घटाई जाए और अफसरों की प्लस कुछ सेनिकों की सर्विस को बढ़ाई जाए इसके प्रच में हमने यह पहना चाहता हूं कि पहले जो पैंसन का निकी था, वो बहुत अच्छा था, आज की डेट में उन्हें जो पैंसन की प्रटिक्री बनाया है, उसमें पूरे पूरो सैनिक और सैनिक यहां तक की कुछ करनल रैंक तक अफसर भी उसमें इफेक्टेट हो 30 साल तक जो सर्विस करेगा उसको 50% पैंसन मिलेगा और 30 से 30 साल तक जो सर्विस करेगा उसको 60% पैंसन मिलेगा और 30 से 35 साल तक जो सर्विस करेगा उसको 75% पैंसन मिलेगा और 35 साल से ज्यादा जो सर्विस करेगा उसको ही शिर्फ 100% पैंसन मिलेगा जब कि पहले ऐसा रही था सिपाही अगर जो 17 साल में भी जा रहा है उसको full pension मिलता था और रैंक वाई जो 22 साल 24 साल 28 साल ऐसे करके जो भी था उनको full pension मिल रहा था अभी ये जो निया नियम के अनुशार जो निया प्रस्ताव उनकों ने जारी किया है जो समय आधा हो जाएगी जो कि भोर अन्याय है और अफसरों के भी कुछ कम हो जाएगी कि इसमें इन्हों ने कुछ जवान को और जेसियो को और अफसरों की service length बढ़ाई है जिसमें कि जवानों की जिसका service length बढ़ाया है उनका 17 साल चक्षिया है जो कि बिल्कुल उसके range में नहीं आते हैं अगर उनको 17 साल service भी कराये दाता है तो भी उसने नहीं आते हैं जो टेक्निकल के लिए और मेडिकल काटेगरी के लिए उन्होंने किया है जो टेक्निकल भी भाग है जो टेक्निकल के लिए उन्होंने बढ़ाया है कि सन्टाउन साल तक लुखरी कर सकता है तो यादि वो पूरा करते हैं जो लड़का 23 साल में भरती हुआ फाविल में तो 25 साल करेगा तो अन्टाउन हो गया वेसे ही ओ भी दारे से निकल गया मैक्सिमम जो है की जो फ्रिगेडियर और उसे नीचे वाले हैं वो भी 25 साल तक पहुचते पहुचते घर वापस आ जाते हैं उनको भी थोड़ा नुच्छान है शिर्फ इसमें नुच्छान है तो अगर जो फैदा है इसमें सरकार कहती है कि हम शेंटिकों के साथ हैं लेकिं यहां पर शेंटिकों के उठारा घात हो रहा है और यहां तक कि जो 40 स्थम्भ है मीडिया उसके उपर भी शासल पर शासल दबाओ डेल में डालता है जिसे अनोगोस्वामी इस समय आपको क्या कहना है बिल्कुल बिल्कुल सही इस में सीर्फ हो जोए कि औहने की है कि संधिक के हैं मिडिया के प्राश्ष में लेकिन ऐसा कुछ नहीं है. संधिकों के साथ भोर अन्याय हो रहा है. और मैं बोल रहा हं की अगर बन्न जो सीर्फ से शानिक के साथ कटेंगे पूरे देश में सैनित और उनके परिवार रोड पर आजाएंगे और इसके दिरोध में लड़ेंगे हर जगा हांगामा किया जाएगा हर इकर रोड पर उतरा जाएगा ये लागू तोभी भी किसी भी सूरत में करने नहीं दिया जाएगा अंडर गोश्वावी की गिर्फ्तारी के बारे क्या कहना चाहते हैं वह भी बिल्कुल गज़त है धन्यवाद खबरों में आप तक लिए बस इतना ही मिलते गए फिर किसी खास कबर के साथ देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे न्यूस 22 एंटिया खबर भी असर भी और हमारे चैनल को लाइक वा सब्सक्राइब करना ना हुए